Welcome to my channel SK Sonu Tech World. Friend, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे JP University छपरा स्नातक पार्ट वन सेशन 2022-25 परीक्षा फॉर्म भरने वाले छात्र छात्राएं इस बात पर ध्यान दें। फ्रेंड, आप सभी को मालूम है कि JP University के अनुसार आपका जो परीक्षा फॉर्म भरने का अंतिम तिथि है छः बारह दो हज़ार तेईस तक है और कल है छः बारह दो हज़ार तेईस। तो कल आप सभी जो भी स्टूडेंट अपना परीक्षा फॉर्म नहीं भरे हैं, कल तक अपना परीक्षा फॉर्म को भर दें। बहुत सारे छात्र छात्राओं का एक comment आ रहा है कि परीक्षा फॉर्म भरने का डेट बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा। तो फ्रेंड, आप सभी को बता दूं कि अभी हो रहा है छह बजकर बत्तीस मिनट पाँच बारह दो हज़ार तेईस से आज अभी तक यूनिवर्सिटी से कोई भी डेट बढ़ाने का नोटिस जारी नहीं हुआ है। कल तक क्या होगा इसके बारे में कोई नहीं बता सकता। आप सभी अपना परीक्षा फॉर्म छह बारह दो हज़ार तेईस तक ही भर दें। चलिए, यहां तक तो हुआ आपके परीक्षा फॉर्म की बात। आगे मैं आपको ऐसे ऐसे बात बताने वाला हूं जो शायद आप सोचे भी नहीं होंगे। चलिए मैं आप सभी को बताना शुरू करता हूं। फ्रेंड, आप सभी को बता दूं कि कल मैं एक कॉलेज पर पहुंचा था ताकि मैं देख सकूं कि छात्र छात्राओं का समस्या का समाधान किस प्रकार से कॉलेज करता है। मैं वहां नौ बजे ही पहुंच चुका था और आप सभी को बता दूं कि कॉलेज का जो काउंटर था वह खुला साढ़े ग्यारह बजे। और आप सभी को मालूम है कि JP University स्नातक पार्ट वन का जो परीक्षा फॉर्म भरा जा रहा है, बिना रजिस्ट्रेशन के आपका परीक्षा फॉर्म नहीं जमा लिया जाएगा। परीक्षा फॉर्म तो आप यूजर आईडी और पासवर्ड से जब भरेंगे तो उसमें आपका रजिस्ट्रेशन आ जाएगा, लेकिन जब जमा करने का जहां तक बात है, आपके जो डॉक्यूमेंट है उसको वेरीफाई करके जमा करने का, तो वहां पर आपका रजिस्ट्रेशन लगेगा तभी आपका जमा होगा। तो देखिए किस प्रकार से यूनिवर्सिटी छात्र छात्राओं से खेल खेल रहा है। डेट तो दे दिया कि तीस ग्यारह दो हजार तेईस से आप लोग का परीक्षा फॉर्म भरा जाएगा, लेकिन कॉलेज में रजिस्ट्रेशन कार्ड भेजा चार बारह दो हजार तेईस को। और आपको बता दूं कि चार बारह दो हजार तेईस को जब आपका रजिस्ट्रेशन कार्ड कॉलेज में आया तो हम जिस कॉलेज में खड़े थे वहां पर रजिस्ट्रेशन बटना शुरू हुआ डेढ़ बजे से। अब आप सभी समझ सकते हैं, जो छात्र छात्राएं सुबह से गए होंगे कि मैं सुबह में काम करके अपना चला आऊंगा, अपना फॉर्म भर के चला आऊंगा, तो वहां पर उनका रजिस्ट्रेशन कार्ड मिला डेढ़ बजे के बाद। वो भी जानते हैं कैसे बट रहा था। दो स्टाफ जो थे अंदर में किसी फोन पर बिजी थे, कोई अपने में बात कर रहा था। यहाँ छात्रों का छात्राओं का लंबा लंबा लाइन लगा था, कोई उनको देखने वाला नहीं था कि आखिर उनको किस प्रकार से परेशानी हो रही है।
कोई छात्राएं ये पूछ रहे थे कि सर यहाँ पर क्या होगा, कैसे फॉर्म भरा जाएगा, उनको भी बताने वाला कोई नहीं था। ऐसा हाल है JP University के कॉलेज का। आखिर अगर गलती हो जाएगा तो आप सभी को उससे क्या मिलेगा कॉलेज वाले, ये बताने वाला कोई नहीं है। फ्रेंड, आप सभी को मैं यहाँ पर एक बात बताने आया हूं जिसको आप सभी ध्यान देंगे। आप सभी अपना परीक्षा फॉर्म को अपने नज़दीकी मार्केट से ही भर लेंगे। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि जहां पर कॉलेज है वहां पर साइबर कैफे पर इतना भीड़ हो जा रहा है कि आप सभी को वहां पर फॉर्म भरवाना मुश्किल हो जा रहा है। मैं वहां पर देख करके आया, मैं खुद एक साइबर कैफे पर भी खड़ा था, वहां पर देखा कि 70 से 80 लड़कियों का लाइन लगा था। आप सभी समझ सकते हैं 70-80 लड़कियों का फॉर्म एक दिन में भरा जाएगा या नहीं भरा जाएगा। यहां तक कि जब फॉर्म भरकर पेमेंट भी करना होता था तो वहां पर जानते हैं आपसे कितना पैसा लिया जा रहा था। केवल पेमेंट करने का कॉलेज का फी था 420 रुपया, लेकिन आपसे साढ़े पांच सौ रुपया लिया जा रहा था उस साइबर कैफे पर। मैं वहां पर देखकर आया हूं। एक प्रिंट कॉपी का लिया जा रहा था 4 रुपया, जबकि एक प्रिंट का 4 रुपया कहीं भी दाम नहीं है। तो इस प्रकार से छात्र छात्राओं से ठगा जा रहा था। यूनिवर्सिटी की यहां पर साफ-साफ गलती यह है कि नोटिफिकेशन में ही साफ-साफ लिख देता कि पेमेंट ऑनलाइन लिया जाएगा कि ऑफलाइन लिया जाएगा। छात्र छात्राएं अपने घर से ही फॉर्म भर करके पेमेंट कर करके जाते। यहां तक कि वहां पर जाने के बाद किसी छात्र छात्राओं का यूजर आईडी और पासवर्ड चेक कर रहा था साइबर वाला, नहीं खुल रहा था, उसके बाद ही 20 रुपया ले रहा था कि मैं आपका चेक किया हूं। मैं वहां पर खड़ा था, मैंने अपना पहचान किसी को नहीं बताया, मैं चुपचाप खड़े होकर देख रहा था। दो चार छात्राएं थी, मैं उन लोगों का वहां पर फॉरगेट कर दिया पासवर्ड और उन लोगों को दे दिया कि जा करके अपना फॉर्म को भर दीजिए। दो चार क्या कहें, कम से कम 10-12 तो मैं फॉरगेट कर ही दिया था, लेकिन मैं वहां पर अपना पहचान नहीं बताया कि मैं कौन हूं। जो शायद देखे होंगे मुझे यूट्यूब पर वह पहचान गए होंगे कि, लेकिन मैं वहां पर चुपचाप खड़े होकर के यह सब सीन देख रहा था। तो बात यही है कि कम से कम आपके कॉलेज के छात्र एवं छात्राएं हैं तो उसका हेल्प कीजिए, नहीं तो मान लीजिए कि कोई छात्र का कोई डॉक्यूमेंट गड़बड़ हो जाता है तो क्या फायदा मिलेगा उससे आपको? कोई फायदा नहीं मिलेगा, आपको तो पैसा मिल रहा है, आप यही समझ रहे होंगे। तो कृपया कॉलेज वालों से निवेदन है कि आप सभी ऐसा न करें। चलिए फिर, फिर मिलते हैं एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।